गाइस तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया, सब मज़े में। आपकी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी चल रही होंगी। तो गाइस मैं आपको एक डाउट सोल्व करने के लिए आया हूँ कि केस बेस्ड स्टडीज़ कौन से कॉन्सेप्ट में आती है, क्योंकि जो बिजनेस की जो बुक है वो बहुत ही बड़ी है और जो पढ़ते हैं जब पता नहीं आज ये याद है तो ये याद है। तो मैं आपके लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ कि कहाँ कहाँ से केस बेस्ड स्टडी पूछी गई है, ठीक है ना। वो कॉन्सेप्ट आपको पक्का रिवाइज करके जाने हैं। तो गाइस फर्स्ट है मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट में गाइस फोर टॉपिक आपको याद करके जाने हैं। एक तो लेवल ऑफ मैनेजमेंट, एक कोऑर्डिनेशन के बारे में, एक उसके करेक्टरिस्टिक्स के बारे में और एक आप उसके नेचर ऑफ मैनेजमेंट, इनके बेसिस पे ही पूछा जाता है, ठीक है ना। अब चैप्टर टू की बात कर लेते हैं। चैप्टर टू है principle of management. Principle of management में गाइस अपन को क्या करना है, एक तो हेनरी फेयोल के प्रिंसिपल फोर्टीन प्रिंसिपल करके जाने हैं, केस बेस्ड स्टडी एक पक्का आएगी, ठीक है। और दूसरा अपन को क्या करना है, जेवी टेलर के जो है ना प्रिंसिपल वो भी करके जाने हैं। उन दोनों का मिक्सअप आ सकता है या फिर उनमें से एक केस स्टडीज़ का फोर मार्क्स का क्वेश्चन हर अटैम्प्ट में आया गया है। तो गाइस इसको आप सीरियसली पढ़ के जाना, ठीक है। अब अपन बात करते हैं चैप्टर थर्ड के बारे में। चैप्टर थर्ड है बिजनेस इन्वायरमेंट। बिजनेस इन्वायरमेंट में क्या क्या टॉपिक आते हैं जिससे केस स्टडी आती है या फिर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। तो गाइस फर्स्ट है characteristics of business environment. Business environment की जो करेक्टरिस्टिक्स है ना गाइस वो आपको पक्का पढ़ के जानी है। और एक पेस्टल एनालिसिस, ठीक है, पॉलिटिकल, लीगल, सोशल, टेक्नोलॉजिकल और क्या इन्वायरमेंटल और एक इकोनॉमिकल, ये आपको पढ़ के जाना है। इससे केसेस बेस्ड स्टडीज़ है ना वो पक्का पेपर में पूछी जाती है, ठीक है। अब अपन बात करते हैं चैप्टर प्लानिंग के बारे में, ठीक है। तो प्लानिंग क्या है, प्लानिंग में क्या क्या पढ़ के जाना है, एक तो प्लानिंग का प्रोसेस, एक इंपॉर्टेंस ऑफ प्लानिंग पढ़ के जानी है और एक लिमिटेशन ऑफ प्लानिंग, बस इनफ है। इनमें से ही केस बेस्ड स्टडीज पूछी जाएगी। अब चैप्टर अपन बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। ऑर्गेनाइजेशन में क्या है, एक तो step of process of organisation, process पढ़ के जाना है, क्या नाम है ऑर्गेनाइजेशन का जो जो है, ठीक है ना। एक अपन को डिफरेंस पढ़ के जाना है, ठीक है, फंक्शनल स्ट्रक्चर का और डिविजनल स्ट्रक्चर का। इसमें से पक्का लास्ट ईयर भी आई थी और अब की बार भी चांसेस है, पूछ सकते हैं, ठीक है ना। और एक डेलीगेशन और डिसेंट्रलाइजेशन, डेलीगेशन और डिसेंट्रलाइजेशन के बारे में भी आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। जो उनकी केस बेस्ड स्टडीज़ है उसको भी सोल्व करके चले जाना, ठीक है गाइस। और अब बात करते हैं अपन स्टाफिंग के बारे में। स्टाफिंग का जो प्रोसेस है ना वो पढ़ के जाना है। इसके अंदर आपको पढ़ के जाना है कम्युनिकेशन के बैरियर, सिस्टमेटिक बैरियर आपको पढ़ के जाना है, कंफर्म पेपर में आ सकता है, ठीक है। और एक उसका जो प्रोसेस है ना स्टाफिंग का वो पढ़ के जाना है। और एक external source of recruitment, source of recruitment है ना एक्सटर्नल के, वो भी पढ़ के जाने हैं, ठीक है गाइस। इसमें से केस स्टडीज आती है और अटेम्प्ट में आई भी हुई है। अब चैप्टर डायरेक्टिंग की बात कर लेते हैं। डायरेक्टिंग में क्या है, एलिमेंट ऑफ डायरेक्टिंग, ठीक है, एलिमेंट ऑफ डायरेक्टिंग आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। और एक क्या नाम है माई एक है ना वो नीड है वहाँ पर, एक नीड है हायरार्की थ्योरी ऑफ मोटिवेशन, वो आपको पक्का पढ़ के जानी है। और एक फाइनेंशियल इंसेंटिव और non financial incentive direct question भी पूछ सकते हैं, नहीं तो केस स्टडी देंगे और उसके बारे में थोड़ा विस्तार ब्रीफली पूछ लेंगे आपसे, तो आपको ये पक्का पढ़ के जानी है, ठीक है। अब अपन बात करते हैं कंट्रोलिंग के बारे में। एक तो स्टेप पढ़ के जाने कंट्रोलिंग के, एक इंपॉर्टेंस पढ़ के जानी है कंट्रोलिंग की, एक क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल पढ़ के जाना है, और एक आपको पढ़ के जाना है मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन, ये पक्का पढ़ के जाना है, ठीक है गाइस। अब अपन बात करते हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन के बारे में। सिक्स मार्क्स का टॉपिक है, इन दो में से ही पूछा जाएगा। क्या, एक तो रिलीफ ऑफ कंज्यूमर क्या है, ठीक है, और एक कंज्यूमर के राइट्स क्या है, ठीक है गाइस। ये पढ़ के जाने हैं आपको। केस बेस्ड स्टडीज़ भी आती है इसमें, ठीक है, एमसीक्यू भी इनमें से ही बनते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब है marketing management, most weightage chapter है भाई, उसका ट्वेल्व या फिफ्टीन मार्क्स का चैप्टर है, ठीक है ना। तो इसमें से आपको मैं बता देता हूँ क्या क्या पढ़ के जाना है। पढ़ना पूरा चैप्टर ही है, बट ये मेन है, इनमें से केस स्टडीज पूछी जाती है, तो मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको ये पढ़ के जाना है। फर्स्ट पढ़ना है philosophies of the marketing management की, ठीक है। एक मार्केटिंग का जो फंक्शन है वो भी पढ़ के जाना है आपको। एक एलिमेंट ऑफ मार्केट, मार्केट का जो एलिमेंट एलिमेंट है ना वो पढ़ के जाना है, जिसमें फोर पीस आते हैं, ठीक है ना। इस बेस पे, इस बेसिस पे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे भी गए हैं CBSE वालों ने, ठीक है। और एक ब्रांड नेम और एक ब्रांड मार्क का डिफरेंस है ना वो पढ़ के जाना, गूगल पे मिल जाएगा वो ईजिली, ठीक है ना। तो गाइस आपको वो पढ़ के जाना है, ठीक है। अब चैप्टर नंबर फाइनेंशियल मैनेजमेंट की बात करते हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट में क्या न्यूमेरिकल आ सकता है? कभी सर ने कभी कोई सर न्यूमेरिकल नहीं करवाता, पर गाइस आप है ना उसको एक बार जो न्यूमेरिकल है ना वो फोर मार्क्स में एक बार अटेम्प्ट में आया भी हुआ है, तो मैं रिस्क नहीं लेना चाहता, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप वो प्लीज़ करके जाना, ठीक है ना। एक फाइनेंशियल प्लानिंग, फाइनेंशियल प्लानिंग है ना उसको भी करके जाना आप, और एक टाइप ऑफ फाइनेंशियल प्लानिंग, जो फाइनेंशियल प्लानिंग का जो टाइप है ना वो भी करके जाना। अब लास्ट टॉपिक आता है, लास्ट चैप्टर आता है फाइनेंशियल मार्केट। अब इसमें क्या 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 जाना है, financial function of the financial market, financial market जो फंक्शन है ना वो करके जाना है आपको। स्टेप इन्वॉल्व, अपन जब बाय और सेल करते हैं ना किसको, शेयर्स को, वो करके जाना है। एक सेबी का पार्ट आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। एक डिफरेंस पढ़ के जाना है मनी मार्केट में और एक कैपिटल मार्केट में, और एक आपको प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट का डिफरेंस पढ़ के जाना है। तो गाइस मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने ये वीडियो अच्छी तरह सुनी होगी और आप इसके रिलेटेड एक्शन लोगे। Thank you guys, bye.